Maru Ragini Rajasthani चित्रकला की एक अच्छी चित्र मानी जाती है। इस, यह एक लघु चित्र है। इस चित्र में चित्रकार शहाबुद्दीन द्वारा बनाया गया ये काफ़ी सुंदर चित्र है, जो मेवाड़ उपशैली में बना हुआ है। राजस्थानी लघु चित्र कला में बहुत सारे चित्र है, लेकिन शहाबुद्दीन द्वारा बनाया गया यह मारू रागिनी काफ़ी सुंदर चित्र है। शहाबुद्दीन द्वारा बहुत सारे चित्र बनाए गए हैं, जैसे मारू रागिनी ए, मारू रागिनी बी, इस तरह से बहुत सारे अलग अलग म्यूजियम में चित्र है, जो राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में हम लोगों के पास है। ये सेवनटीन सेंचुरी का चित्र है। राजस्थानी चित्रकला, लघु चित्रकला काफ़ी सुंदर माना जाता है। इस चित्रकला में शहाबुद्दीन ने बहुत ही अच्छे से इसे वाटर कलर में सुसज्जित किया है, अलग-अलग रंगों का उपयोग किया है। इस चित्रकला का विषय वस्तु है ऊंट में जाता हुआ एक राजा रानी, और उसके नीचे में ये वाटर कलर से बनाया हुआ है, और इसके नीचे में एक शिकारी कुत्ते हैं जो साथ में चल रहे हैं। ऊंट को काफ़ी सुंदर से सजाया गया है। यह चित्र वर्टिकल पेंटिंग है, यानी खड़ी चित्रकला है, काफ़ी सुंदर है। यह रागमाला श्रृंखला श्रृंखला का एक चित्र है, जिसे उदयपुर मेवाड़ के दीवार में चित्रित किया गया है शहाबुद्दीन द्वारा। इस चित्रकला में मिनिएचर यानी छोटे पेंटिंग का आकार दिया गया है, लेकिन पहले इस पेंटिंग को अलग-अलग समय में अलग-अलग जगह पे दीवारों पे सजाया गया है, रंग किया गया है। इसमें राजा एवं रानी जो ऊंट में सवार होकर जा रहे हैं, चित्रकार ने इसे काफ़ी सुंदर से सजा के बनाया गया है। ऊंट में ऊंट को काफ़ी सुसज्जित सजाया गया है। इसका बैकग्राउंड जो है पीले रंग का है और ऊपर के भाग में गाढ़ा नीला दिखाया गया है, जिससे प्रतीत होता है यह रात का दृश्य है। ऊपर में संस्कृत में राग रागिनियों के बारे में यानी मारू रागिनी के बारे में लिखा गया है।
इसमें दो अंगरक्षक हैं जो साथ में खड़े हैं खंजर एवं तलवार लेके, और साथ में एक शिकारी कुत्ता भी है जो दौड़ रहा है। इसमें ऊँट को काफ़ी दौड़ते हुए दिखाया गया है जो मोशन में है, चल रहे हैं। साथ में एक अंगरक्षक है जो ऊँट को पकड़ के आगे चल रहे हैं। उनका, उसका परिधान भी काफ़ी सुंदर दिखाया गया है। रेड वस्त्र पहने हैं, सफ़ेद रंग के पगड़ी हैं। राजा को काफ़ी सुसज्जित दिखाया गया है, सफ़ेद वस्त्र में है। रानी जो है रेड रंग के हैं, पहने हुए हैं और दुपट्टे लिए लिए हुए हैं। इस पर, इसमें जो है काफ़ी पारदर्शी रंगों का यूज़ किया गया है। यह चित्र को आ, हमारे साहबुद्दीन द्वारा बनाया गया मारू रागिनी के अच्छे काफ़ी सुंदर चित्र माना गया है। यह मिनिएचर पेंटिंग है, यानी लघु चित्रकला है। यह राजस्थानी शैली का यह चित्रकला हमारे जो है लघु चित्रकला में काफ़ी सुंदर बनाया गया है। ऊँट के निचले भाग में हरे रंग का इस्तेमाल है, जो हल्के हल्के घास दिखाया गया है। पिछले भाग में पीले रंग का दिखाया गया है। ऊँट को ब्राउन रंग के दिखाया गया है। ऊपर में गहरे नीले रंग के एक पूरे स्काई को दिखाया गया है। यह काफ़ी सुंदर जो है, काफ़ी सुंदर चित्रकला है। राजस्थानी चित्रकला शैली में मेवाड़ का एक महत्वपूर्ण स्थान है। मेवाड़ शैली की विशेषताएँ, जैसे इस शैली में चटकदार एवं चमकीले रंगों का प्रयोग होता है। यह शैली में काफ़ी चित्रकला जो है कृष्ण भक्ति पर आधारित है। इस शैली में पुरुष एवं स्त्रियों के लंबे नाक, अंडाकार चेहरे एवं दीर्घाकार दिखा गया है। इस चित्रकला में पौधे को सुंदर से दिखाया गया है। फूल, गुच्छ चित्र किया गया है। पर्वत पहाड़ को फारसी स्टाइल में दिखाया गया है। इस चित्रकला में हमारे जो जल है, पहाड़ है, पर्वत है, बादल है, इन सब का चित्रित किया गया है। चित्र को काफ़ी छोटा आकार में चित्रित किया गया है, इसलिए इस चित्रकला को लघु चित्रकला कहा जाता है। इसी चित्रकला में हम लोगों के काफ़ी अच्छे चित्र है, जैसे मारू रागिनी, यह जो है साहबुद्दीन द्वारा बनाया गया एक चित्र है।